तो भैया अभी मेरे पास अवेलेबल है वो पिक्स जो कि रोहित गेमिंग स्टूडियो ने सेंड करी हैं हमको, और वो जो पिक है वो हमारी न्यू Baneli TNT की है, और ये जो बाइक है वो इस बार के अपडेट में आएगी।
एंड
हाँ, वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको ये नहीं बोला कि वो Baneli TNT bike है, बट हाँ Baneli TNT bike है। अब राइम नहीं बन रही है। एनीवे, मैंने दो दिन पहले एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि हमारे Indian bikes driving 3D game में यामाहा वी मैक्स हो चुकी है, एंड मैंने आपको उस वीडियो में कुछ पिक्स दिखाई थी लाइक this.
ऐड
ओ भाई ये पिक जो थी यार काफी औसम थी। एंड आज मेरे पास Baneli TNT की वो पिक्स अवेलेबल हैं जो कि रोहित गेमिंग स्टूडियो ने हमको सेंड करी है। सो इस वीडियो में आपको वो सारी पिक्स देखने को मिलने वाली और साथ ही साथ इंफॉर्मेशन भी मिलने वाली है जो कि रिलेट करती है हमारे Indian bikes driving 3D game के न्यू अपडेट से। एंड ये इन्फॉर्मेशन आपको तभी पता चलेगी जब आप वीडियो का पूरा एंड तक देखोगे। और हाँ, एंड तक वीडियो को देखोगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे वीडियोस आते रहते हैं। इन फ्यूचर में अपने चैनल पर ऐसे वीडियोस डालता रहूंगा। ओके सो चलो अभी मैं आपको वो पिक दिखा देता हूँ जो कि रोहित गेमिंग स्टूडियो ने हमको सेंड करी है। एंड वो पिक है Baneli TNT की। अब एक बात को कितनी बार बोलेगा, चल पिक दिखा। ओके काका, तो ये रही पिक्स। अरे भाई साहब क्या पिक थी यार, एंड मेरे को तो मजा आ गया पिक देखने के बाद। आपको भी यार ये अपडेट में आएगी तो इसे चलाने में कुछ अलग ही लेवल का एक्सपीरियंस मिलने वाला है। एंड भाई साहब ये अपडेट मेरे को काफी तगड़ा लगने वाला है, क्योंकि यार इसमें अभी तीन बाइक और भी बची हैं जो कि इस बार के अपडेट में ऐड होने वाली है। एंड भाई एक से बढ़ के एक है यार, आपको मजा आ जाएगा, क्योंकि यार क्या ही बोलूं मैं, मजा आ जाएगा इस बार के अपडेट में, क्योंकि फाइव बाइक को रोहित गेमिंग स्टूडियो ऐड कर रहे हैं। और आपको पता है यार रोहित गेमिंग स्टूडियो जो भी काम करते हैं वो बेस्ट होता है एंड वो अपने काम में हंड्रेड परसेंट अपना देते हैं। सो गाइस इसका मतलब ये समझ सकते हो कि हमारे Indian bike driving 3D game में जो भी अपडेट आएगा वो बेस्ट होगा। सो इस बार भी हमारे Indian bike driving 3D game में फाइव बाइक्स आ रहे हैं। अभी तो रोहित गेमिंग स्टूडियो ने हमको सिर्फ दो ही बाइक की पिक सेंड करी है जो कि काफी औसम थी, एंड आने वाली बाइक्स वो और भी औसम है यार। तो यार आपको मजा आ जाएगा इस बार के अपडेट में, यही सोच लो। और हाँ, जब भी आएंगे मैं आपको वीडियो बनाकर जरूर बताऊंगा, या फिर आपको मेरे कम्युनिटी पोस्ट के जरिए आपको पता चल जाएगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और आपको थोड़ा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि वीडियो बनाने में मेहनत लगती है। ओके सो अभी मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata and bye bye.